My dear students and friends, मैं DrKSDhounsi आप सभी का KSD Maths Classes में स्वागत करता हूं। आज हम इस वीडियो लेक्चर में रिंग थ्योरी का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक आइडियल और इसकी थ्योरम नंबर थर्ड डिस्कस करेंगे। तो एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट थ्योरम है, तो प्लीज़ आप मेरी इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, इसको लाइक और शेयर भी ज़रूर कीजिएगा और हमारे यूट्यूब चैनल KSD Maths Classes को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। और मैं मेरे इस यूट्यूब चैनल पर हायर मैथमेटिक्स से रिलेटेड वीडियोज़ अपलोड करता हूँ। ये videos integrated courses, engineering students, UG and PG, graduate और पोस्ट ग्रेजुएट दोनों ही स्टूडेंट्स के लिए इम्पोर्टेंट है। ओके, तो प्लीज़ आप मेरी इन वीडियोज़ को अपने फ्रेंड सर्कल के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि वो भी इनका बेनिफिट उठा सकें। तो आइए हम आज का टॉपिक स्टार्ट करें। ओके ओके तीसरी थ्योरम। तो देखिए सबसे पहले इस थ्योरम की स्टेटमेंट क्या है, क्या लिखा है इस थ्योरम के अंदर। If U is an ideal of a ring R, कहने का मतलब क्या दे रखा है इसने, यू एक आइडियल है किसका, रिंग आर का। ठीक है, यू एक गुंजावली है किसकी, रिंग आर की। और उसके बाद किस टाइप का आइडियल है, विद यूनिटी। विद यूनिटी कहने का मतलब इस आइडियल के अंदर वन है। ओके, यूनिटी एलिमेंट कौन सा होता है, आइडेंटिटी एलिमेंट, किसके respect, with respect to multiply. Okay, अगर ऐसा हो then to prove U equal to R. ठीक है, प्रूव करना है आइडियल और रिंग दोनों इक्वल होने चाहिए, कब, जब वन बिलोंग्स टू you हो। ओके, तो प्रूफ लिखिए आप। तो प्रूफ के अंदर हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले गिवन क्या दे रखा है इसने क्वेश्चन के अंदर, ठीक है, स्टेटमेंट में क्या कुछ दे रखा है, तो लिखो आप since R be a ring, R एक रिंग है, that is इसका मीनिंग क्या होगा, फर्स्ट कंपोजिशन प्लस और सेकंड कंपोजिशन मल्टीप्लाई है आर के अंदर। ओके, उसके बाद लिखो and capital U is an ideal of R. Capital U क्या है, आइडियल है। ठीक है, तो इसके बाद बहुत ही simple, if one belongs to U, अगर वन you का एलिमेंट हो, that is unity element belongs to ideal, then to prove, तब अपने को प्रूव करना होगा U equal to R. ठीक है, प्रूफ करना होगा यू और आर दोनों क्या होने चाहिए, इक्वल। तो बहुत ही सिंपल सा कंसेप्ट होता है, ए इक्वल टू बी अगर आपने को प्रूफ करना हो, ठीक है, प्योर मैथमेटिक्स के अंदर अलजेब्रा, रिंग थ्योरी, ठीक है, तो हम लोग क्या करते हैं, दो केस बनाते हैं, A contain and equal to B and B contain and equal to A. ये दो केस प्रूफ कर दो आप, ऐसा होते ही ए और बी क्या होंगे, इक्वल होंगे। तो अब हमारा टारगेट क्या रहेगा, केस फर्स्ट, पहला केस हम प्रूफ करेंगे, case first that is to prove U contain and equal to R. ये हमारा टारगेट रहेगा, you are का सबसेट होना चाहिए या फिर you are के बराबर होना चाहिए। ठीक है, तो इस केस के लिए बहुत ही सिंपल, यू क्या है, आइडियल। तो लिखिए आप, since U be an ideal, be an ideal of R, U R का आइडियल है, और आइडियल क्या होता है, सबसेट। आइडियल क्या होता है, सबसेट बाय डेफिनेशन। तो आप लिख दो बाय डेफिनेशन ऑफ आइडियल। ठीक है, हम लोग क्या लिख सकते हैं, U be a subset of R, equation number first. बहुत ही सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, आइडियल क्या होता है, सबसेट होता है। ठीक है, अब सेकंड केस हम लोग क्या बनाएंगे, to prove R contained and equal to U, ये हमारा टारगेट है, आर यू में होना चाहिए या फिर यू के इक्वल होना चाहिए। ठीक है, तो अब ध्यान दो आप, छोटी चीज़ बड़े के अंदर बड़े आसानी से चली जाती है, लेकिन जब बड़े को छोटे के अंदर प्रूफ करना हो फिर कुछ लॉजिक, ठीक है, कोई ना कोई हम रीजन देते हैं वहाँ पर। तो देखो रिंग हमेशा क्या होता है, बड़ा, आइडियल क्या होता है, छोटा। तो अब बड़े को छोटे के अंदर प्रूफ करना है तो इसके लिए कुछ लॉजिक लगेंगे यहाँ पर। कैसे, क्या करना होगा अपने को, बहुत ही सिंपल सा टारगेट है, for all x belongs to R, हम आर का कोई भी एलिमेंट कंसीडर करें तो रिजल्ट क्या आना चाहिए, then to prove x belongs to U. ठीक है, एक सेट दूसरे का सबसेट कब होता है, जब इसके एलिमेंट इसमें चले जाएं। ओके, ये अपने को प्रूफ करना होगा, आर का कोई भी एलिमेंट हम प्रूफ कर दें किसका एलिमेंट है, यू का, तो ऐसा होते ही R is a subset of U हो जाएगा। ठीक है, तो लिखो आप since x belongs to R and one belongs to U, given है देखो आप, दे रखा है इसने one belongs to U, theorem की स्टेटमेंट। तो अब आइडियल की डेफिनेशन क्या होती है? For all R belongs to R, मैं साइड में लिख देता हूँ, and A belongs to I, R ring I ideal. तो हम लोग आइडियल की डेफिनेशन का सेकंड और थर्ड पॉइंट क्या होता है? आर इंटू ए भी आई का एलिमेंट होता है और ए इंटू are भी किसका एलिमेंट होता है? आई का एलिमेंट। रिंग की डेफिनेशन पॉइंट सेकंड और थर्ड, ठीक है। तो अब ऐसा ही हम यहाँ पर लिख सकते हैं, सिंस you ideal, you क्या है? आइडियल, तो हंड्रेड परसेंट क्या होगा? X into one belongs to U, इन दोनों का मल्टीप्लाई किसके अंदर होगा? यू के अंदर। आप वन इंटू एक्स भी लिख सकते हो, ठीक है। और इसके बाद एक्स इंटू वन का मीनिंग क्या हो जाएगा? X, x belongs to U. तो हम लोग क्या देख रहे हैं, आर के एलिमेंट कंसीडर किया और वो किससे बिलोंग कर गया? यू से। X belongs to U, it means इसका मीनिंग क्या होगा? फॉर ऑल एक्स, जितने भी एक्स होंगे इस टाइप के, किसके एलिमेंट होने चाहिए? आर के होने चाहिए। इस कैलकुलेशन के बाद किसके बनेंगे? यू के बनेंगे। आर का प्रत्येक एलिमेंट you का, it means R is a subset of U, ठीक है, are you का सबसेट है। तो इसको इक्वेशन नंबर सेकंड लिख दो आप। और बाई फर्स्ट एंड सेकंड देखिए आप, इक्वेशन फर्स्ट क्या है? U contain and equal to R, और इक्वेशन सेकंड क्या है? R contain and equal to U. अगर इस टाइप के दो रिजल्ट हमारे पास आते हैं तो हम लोग क्या लिख सकते हैं? तो लिखिए आप बाई फर्स्ट एंड सेकंड, समीकरण एक और दो से, इसके बाद लिखिएगा please R equal to U या you equal to are, और यही अपने को प्रूव करना था। अगर इस टाइप की नेचर हो यू की तो यू और आर क्या होने चाहिए? इक्वल। ओके, तो बड़े ध्यान से सुनिएगा, इजी है, मुश्किल नहीं है। ओके, हम नेक्स्ट देखिए आप कॉरलरी ऊपर में जो हमने अभी थ्योरम डिस्कस किया था उसके ऊपर बेस्ड है। तो क्या स्टेटमेंट दे रखा है इसने इसका? If U be an ideal of a ring R, U क्या हो? एक आइडियल, किसका? रिंग आर का। किस टाइप का ideal? With invertible element A of ring. ठीक है, कहने का मतलब क्या है, इस यू में रिंग का एक एलिमेंट है ए, और ये एलिमेंट किस टाइप का है? इन्वर्टिबल। रिंग में इस एलिमेंट का इनवर्स भी है। तो वो कह रहा है then to prove U equal to R. तो मैंने यहाँ पर इन्वर्टिबल का मीनिंग लिखा हुआ है, व्युत्क्रमणीय, हिंदी के अंदर हम इसको क्या बोलते हैं? व्युत्क्रमणीय, जिसका इनवर्स कैलकुलेट किया जा सकता हो। ओके, तो देखिए आप सबसे पहले गिवन प्रूफ ठीक है, तो गिवन के अंदर क्या है, since R be a ring, R एक रिंग है, that is R plus and multiply. उसके बाद लिखो आप U be an ideal of R, U क्या है, आर का आइडियल है। और उसके बाद if A belongs to R, ring का एलिमेंट, ठीक है, जिसका इनवर्स हो, रिंग का एक एलिमेंट जिसका इनवर्स भी प्रेजेंट हो, invertible element, A inverse belongs to R, ये एलिमेंट किस टाइप का हो, where A belongs to U. बहुत ही सिंपल लिखा हुआ है, यू में रिंग का कोई एलिमेंट जिसका इनवर्स भी हो, ठीक है। तो कहने का तो हम सपोज कर लेते हैं A belongs to R and A inverse R में है अकॉर्डिंग टू स्टेटमेंट, बट ये एलिमेंट किसका है, यू का। Then to prove, then to prove U equal to R, तो हमारा टारगेट है यू और आर दोनों क्या होने चाहिए, सेम होने चाहिए, दोनों इक्वल होने चाहिए, ये अपने को प्रूफ करना है। तो इसके लिए बहुत ही सिंपल, ठीक है। तो since U is an ideal, U क्या है, आइडियल है, then by definition of ideal, ideal की परिभाषा से हम लोग क्या लिख सकते हैं, A into A inverse belongs to U, ठीक है। कहने का मतलब रिंग का element for all R belongs to R और ए बिलोंग्स टू आई, क्या होता है, आर इंटू ए भी आई का एलिमेंट होता है और ए इंटू आर भी किसका एलिमेंट होता है, आई का एलिमेंट होता है, बाय डेफिनेशन ऑफ आइडियल, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर किस चीज़ का यूज़ किया, देखो आप, ए इनवर्स किसका एलिमेंट है, आर का एलिमेंट, यानी कि आर के स्थान पर ए इनवर्स, ठीक है, और ए बिलोंग्स टू you, तो हंड्रेड परसेंट दोनों का मल्टीप्लाई किस में होगा, यू के अंदर। कहाँ से, डेफिनेशन ऑफ आइडियल। तो ऐसा करने के बाद हमारे पास क्या आएगा, वन बिलोंग्स टू you, और इसके बाद फिर आपने क्या करना है, प्रीवियस थ्योरम का यूज़ करना है, ठीक है। तो अब हमारा टारगेट है now to prove U equal to R. तो इसके अंदर क्या करने होंगे, दो case. Case first, ओके, हम ये प्रूव करेंगे U contain and equal to R. ठीक है, प्लीज़ इससे पहले वाली थ्योरम को देख के आप इसको कंप्लीट कीजिएगा। और के सेकंड क्या करना होगा अपने को, R contain and equal to U, second case ही होगा। ठीक है, और उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर हमारे पास 100% रिजल्ट कैसा आएगा, U content in R equation first, और इसको सॉल्व करने के बाद क्या आएगा, R content in U equation number second. Previous theorem जो भी मैंने थ्योरम नंबर थर्ड करवाई थी उसको देखिएगा आप। और लास्ट में by first and second, by first and second हम लोग क्या लिख सकते हैं, u equal to are. ठीक है, तो कहने का मतलब अगर एक आइडियल जिसमें रिंग का कोई ऐसा एलिमेंट हो जिसका इनवर्स कैलकुलेट किया जा सकता हो, जिसका इनवर्स हो रिंग के अंदर, वो आइडियल किसके बराबर होगा, रिंग के इक्वल। ठीक है, ये कॉरलरी है, तो प्लीज़ ध्यान से सुनिएगा आप। Okay, thank you.